अगस्त 1947 मदरास प्रेसिडेंसी तमिरनाड विशिष्ट लोगों का एक सम्हों अपने जीवन काल की एक एतिहासिक यात्रा की तैयारी कर रहा था उन्हें एक माद्वपूर्ण कार्य संपन्न करने के लिए आमंत्रत किया गया था एक शासक से दूसरे शासक को सत्ता हस्तांतरन की प्रक्रिया को विधी विधान के साथ पूर्ण करने का कार्य सौपा गया था किस दिशा में कूच कर रहे थे ये लोग? दिल्ली भारत अपनी स्वतंत्रता के समीप था ब्रिटीश शासन से मुक्ति की बेला थी स्वराज के लिए संगर्ष में हजारों गिरफतार हुए और मारे गए और तशको बाद राष्टर अपनी लक्ष के समीप था वो लक्ष था, स्वाधीन था, स्वतंत्रता अबंतिम वाइसरोई लॉड माउंट बैटन को एक मत्वपूर्ण कार्य करना था भारतियों को उनका स्वराज्य सौपने का कार्य परंतु उनके सामने एक सवाल था स्वराज्य को किस प्रकार सौपा जाए ऐसे में हाथ मिलाने की रस्म शायद ही काम आए तो इस गौरोशाली शन के प्रतीक के रूप में कौन सी रस्म अपनाई जाए उन्होंने पंडित जवाहरलार नहरू के सामने अपना ये सवाल रखा ये एक उचित सवाल था जिसके बारे में विचार विमर्ष की आवशक्ता थी नहरू जी ने ये प्रश्ण जाने माने स्वतंतता सैनानी श्री सी राजगुपालाचारी के सामने रखा जिने राजा जी के नाम से जाना जाता था वे तमिलनाड से थे नेहरु राजाजी की विध्वता और भारतिय परमपराओं और सब्भ्यताओं पर उनके घ्यान का सम्मान करते थे राजाजी को इसका समाधान भारत के गौरवशाली अतीत में मिला तमिर्नाड के चोड़ा समराज में जो भारत के प्राचीनतम और धीर्ग काल तक चलने वाले समराज्यूं में से एक था एक चोड़ा समराज से दूसरे समराज को सत्ता का हस्तान तरन नीती परायनता के प्रतीक अर्थात सेंगोल सौप कर किया जाता था भगवान शिव के आशिरवाद का आवाहन करते हुए उस समय के महन्त द्वारा सेंगोल को आशिश प्राप्त होता था क्योंकि चोड़ा शिव के प्रबल भक्त थे उनके द्वारा स्तापित हजारों वर्ष पुराने मंदिरों में आज भी पूजा की जाती है राजा जी ने इसी परंपरा और समारों के आयोजिन की सला दी जिसे नहरू जी ने स्विकार किया राजाजी ने बिना समय गवाए इस समारों के लिए प्रमुख धार्मिक मठ या आश्रम तिर्वा वर्दुरई आदिनम से संपर्क किया जिसे पाँच सदियों पहले स्तापित किया गया था और ये तब से चोड़ा भूमी के केंद्र में स्तित है और आज तक कारियरत है ततकालिन मठ प्रमुख बीस्वे गुरू महासनिदानम श्रील अश्री अंबलवाना देशिक स्वामी ने अपनी अस्वस्तता के बाद भी इस कार्य को स्वीकार किया उन्होंने सेंगोल बनाने का दाईत्व मदराज के प्रसिद्ध स्वर्नकार वुमडी बंगारू को स्वाम सेंगोल के शीर्ष पर नंदी विराजमान थे जो की शक्ती, सत्य और न्याय के प्रतीक है सेंगोल बनाने के समय को याद करते हुए 96 वर्षिय श्री वुमडी एतरा जुलू कहते हैं आधिनम किसी की सिफारिश पर हमारे पास सेंगोल का निर्मान का न्योता लेकर आये थे उन्होंने हमें इसके चित्र दिखाए यह एक गोल लंबा का रवस्तु थी जिसे बिलकुल वैसे ही बनाना था यह एक महत्वपूर्ण स्थान पर जा रहा था इसलिए उच्च गुनवत्ता आवश्यक थी हमें इसके निर्मान का आधेश मिला यह चांदी से बना था जिस पर सोने की परत थी आधिनम के सानीध्य में इस निर्मान से जुड़कर मैं बहुत ही प्रसंड था स्वतंत्रता सब के लिए गौलोवशाली शन था पर आधिनम द्वारा हमें सेंगौल निर्मान का दाईत्व सौंपने से उस शन का महत्व बढ़ गया था परम पावन मट प्रमुकने उपप्रमुक श्रील श्री कुमारस्वामी तंबिरान आधिनम के ओदुवार विशेश गायक मानिक्यम और नादस्वर विद्वान टी एन राजरत्नम पिल्ले को आयोजन संपन्न कराने का दाईत्व सौंपा ये दल एक विशेश विमान से धिल्ली पहुचा 14 अगस्थ 1947 की रात्रिको श्रील श्री कुमारस्वामी तंबिरान ने रीतिनुसार सेंगोल को लॉड माउंट पैटन को सुपुर्द किया और लॉड माउंट पैटन से उसे पुनह स्विकार किया तक पश्चात सेंगोल पर पवित्र जल चिड़का गया शोबा यात्रा के रूप में इसे पंडिक जवाहरलाल नेहरू के पास ले जाया गया इस अफसर पर उदुवार ने तमिल संत तिरिज्ञान संबंदर द्वारा रचित कोलर पदिगम से शलोको का पठन किया महंत ने नेहरूची को पीतांबर पहनाते हुए उन्हें रीतिनुसार सिंगोल सौपा अडियार गलवानिल अरसालवार आनई नमदे अर्थाद ये हमारा आधेश है कि ईश्वर के अन्युआई, राजा, स्वर्ग के समान शासन करेंगे इस वाक्य से शलोक का समापन हुआ इस प्रकार एक हजार वर्ष पूर्व की सब्यता गत प्रथा के अनुसार दक्षिन और उत्तर के असाधारन एकी करन द्वारा राष्ट्र को एक सूत्र में पिलोती हुए शासन का हस्तांतरन हुआ तद पश्चाथ नेरुजी ने श्री राजेंद्र प्रसाद सहीत कई नेताओं की उपस्तिती में सेंगोल को स्वीकार किया आगे चलकर श्री राजेंद्र प्रसाद भारत के प्रथम राष्ट्र पती बने इस एधिहासिक घटना का उलेख वो प्रकाशन राष्ट्रिय और अंतर राष्ट्रिय मीडिया में किया गया 25 अगस्ट 1947 की टाइम पत्रिका ने भी इसे प्रकाशित किया हस्तांतरन की प्रक्रिय के पश्चाद पंडित जवाहरलाल मेहरू ने 14 अगस्ट 1947 की मद्य राथ्री को अपना विश्व विख्याद भाष्ण राष्ट्र के नाम संबोधित किया कर दो कि विए प्रकाशद पिंगाद राष्ट्र को और प्रकाशद राष्ट बाभाश राष्ट्वच्र का रपस्ट्वप्यारल में के बाभाश पत्वा ने भी राष्ट्र प्रकाश्वाद